हर हर महादेव जैश्री अमरनाथ जी अमरनाथ जी यात्रा पंजी करण ने एक बार फिर से बड़ी रफ्तार पकड़ ली है लगबग चौथे दिन अमरनाथ जी यात्रा के पंजी करण एक लाख पार होने की उमीद है आप सभी को बदा दे भगतू की भारी भीड बेंक कामना करना पड़ रहा है वो भी आप सभी को बदाएंगे इससे पहले आप सभी को बदा देते कि अब तक कितने पंजी करण हुए हैं अमरनाथ जी यात्रा के लिए क्योंकि बहुत सारे भगतों को स्लोट्स नहीं मिल रहे हैं अमरनाथ जी यात्रा के स्टार्टिंग डिर यहां पर पुलीस अधिकारियों को भी तैनात करना पड़ रहा है। फिलाल 8 जुलाई तक के सारे के सारे स्लोट्स फुल हो चुके हैं और इसमें ऑनलाइन पंजी करण जो हुएं लगवग 30,000 के करीब ऑनलाइन पंजी करण हो चुके हैं। अब तक पहल गाउम रूट से लगवग 28,000 से अधिक पंजी करण प्राप्त कर लिये हैं। वहीं बालटाल से यात्रा करने वाले श्रत धालों ने आफलाइन पंजी करण के लिए 21,000 से अधिक अपने यात्रा परमिट प्राप्त कर लिये हैं। आप सभी को पता दें। अमार नाज जी श्राइन बोर दुआरा 15 अपरेल से यात्रा के लिए आगरिम यात्री पंजी करण शुरू किये गए थे। और इसी यात्रा के लिए आप सभी उपता दें। 29 जून से बाबा बोले नाज जी की यात्रा शुरू हो रही है। और इस वर्ष की यात्रा में फिलाल आने वाले दिनों में यही पता चलेगा कि हेलिकेफ्टर बुकिंग कम से उपन होगी। क्योंकि यात्रा पर आने वाले शुरू धालों को जो भी भग्द हैलिकेफ्टर से यात्रा करेंगे उनको रिजिस्ट्रिशिन की जरूरत नहीं रहती है। कि अमबाला में अमरनाथ यात्रा का पंजी करण करवाने वालों की भीड उमड रही है। ही भग्तू की कतारे लग गई। दोफायर्तक सिती ये बन गई कि भग्त बैंक की भीतर घुसने के लिए आपस में धक्का मुकी करने लगी। वेवस्ता बनने के लिए बैंक सिक्रूटी गार्ड को मजबूरन मुख्य गेट बंद करना पड़ा और भीतर से टोकन सिस्टम चालू किया गया। तो देखे अगर आप पंजीकरन के लिए जा रहे हैं तो देखे आराम से अपना पंजीकरन करवाएं धक्का मुकी ना करें। आप सभी को पता रहेगा कि अगर इतने जदा पंजीकरन हो रहे हें तो कहीने कहीन वेबसाइट जु है वो भी टेक डाउन रहेगी। साथी साथ आप सभी आत्रू के लिए बड़ी जान का रही है और ये देखें श्राइन बूर्ड के लिए बड़ी जान का रही है क्योंकि कहीं सारे तीरत यात्री हैं जो आनलाइन पंजी करण करवार रहे हैं पर उनके डॉक्टर अथर्टी का नाम नहीं आ रहा है जिससे कि उन्हें बहुत ही बड़ी प्राशानियों का सामना करना पड़ रहा है और दिन बे दिन जो हैं वो स्लोट्स बुक पोड़ते जा रहे हैं और इस पर श्राइंड बूर्ड जरूर अपना गौर फर्माएं और साथी साथ ये है कि देखिए एक अधार कार्शानियों को लेकर आपडेट theo गοह habla, क्योंकि पीछले साल के विवस्थाओं में जो था करूंख पंजी करन से इस वर्च के 18 entity अधार कार्शान नहीं हो पा तो कहीं ने कहीं श्राइन बूर्ड इसके रिगार्डिंग्स भी श्रतधालों को अपडेट देकी अधार कार्ड लिंक ना करवाना क्या यात्रू के लिए सही रहेगा क्या इसके बाद भी उनका बायोमेट्रिक हो जाएगा पंजी करानी या फिर नहीं और इसी के साथ जिन भी डॉक्टर्स की लिस्ट ना आ रही है चेर्स की सर्वर को ठीक करें क्योंकि वहाँ पर कहीं सारे श्रतधालों हैं जिनके घरों से बेंक ब्रांचिस बहुती जादा दूर है और इसके बाद वहाँ पर दिन बदिन जो है वो स्लॉट्स बुक्ट होते जा रहे हैं और वै पंजी करण एक लाग के पार होने की आज उमीद है साथी साथ आप सभी को प्जादे कि अमरनाच जी आत्रप पराने वले श्रत धालू के लिए एक बहुती बड़ी खबर है कि भीड भढ़ने पर बैंक ब्रांचिस में अमरनाच जी आत्रप पराने वले श्रत धालू को ट श्रीयमानाच जी हर हर महादेय।